तो Pav bhaji तो आपने बहुत बार बनाई होगी, लेकिन एक बार इस तरह से भी बना करके ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। तो आज हम स्ट्रीट स्टाइल बटर Pav bhaji बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिएगा। अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर ले। तो चलिए स्ट्रीट स्टाइल बहुत ही टेस्टी Pav bhaji बनाना हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले अब हम यहाँ पर हाफ कप जितने हरे मटर ले लेंगे, दो छोटे वाले बैंगन लिए हैं, एक चौथाई कप जितना गाजर, एक कप जितने कटे हुए आलू, हाफ कप फ्लावर और हाफ कप कैबेज लिया है, यानी कि फूल गोभी और पत्ता गोभी दोनों हाफ हाफ कप लिए हैं। अब हमने यहाँ पर जो बैंगन ऐड की है उसे हम एक कट लगा करके चेक कर लेंगे, कोई भी सड़न ना हो वो देखना ज़रूरी है बैंगन में। तो प्रेशर कुकर में अब हम पानी ऐड कर देंगे। जितनी सब्जी भिगोए उतना ही पानी ऐड करें, बहुत ज़्यादा पानी ऐड ना कर दे क्योंकि ये पानी को हम Pav bhaji में इस्तेमाल करेंगे। तो सब्जी डूब जाने तक ही हमें यहाँ पर पानी ऐड कर लेना है। मध्यम गैस की आंच पर तीन से चार विसल आने देना है। बताए गए वेजिटेबल्स में से अगर आपको और भी कोई वेजिटेबल्स ऐड करने हो तो आप ऐड कर सकते हैं, कोई भी स्किप करना हो तो स्किप भी कर सकते हैं। जैसे कि कैप्सिकम है, पसंद है तो कैप्सिकम भी ऐड कर सकते हैं, छोटा सा बीट का पीस भी आप ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से हम स्मैशर की मदद से सारी सब्जियों को अच्छे से स्मैश कर लेंगे। हल्की दरदरी पसंद है तो बहुत ज़्यादा इसे स्मैश ना करें, मुझे स्मूथ भाजी पसंद है इसलिए मैं इसे प्रॉपर स्मैश कर रही हूँ। अब मिक्सर के एक छोटे से बर्तन में दस से बारह लहसुन की कली ले लेंगे, एक टीस्पून जितना नमक ऐड कर देंगे ताकि लहसुन अच्छे से ग्राइंड हो जाए। तीन बड़े चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे। अगर आप चाहे तो तीखा वाला लाल मिर्च और कश्मीरी दोनों आधी आधी मात्रा में भी ले सकते हैं। एक चौथाई कप जितना पानी ऐड कर देंगे। सारा पानी एक साथ ऐड नहीं कर लेना है, अदरवाइज़ लहसुन की कली जो है वो प्रॉपर ग्राइंड नहीं हो पाएगी। तो लहसुन की पेस्ट जो है वो रेडी हो चुकी है। चलिए अब हम Pav bhaji बनाना स्टार्ट करते हैं। तो एक कढ़ाई में एक चौथाई कप जितना हम तेल ले लेंगे और एक चौथाई कप जितना बटर ले लेंगे। बटर की जगह आप घर का घी भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अगर चाहें तो सिर्फ तेल में भी बना सकते हैं। मैं यहाँ पर दोनों आधी आधी मात्रा में ले रही हूँ। तो जैसे ही तेल और बटर जो है वो अच्छे से गर्म हो जाए, ये जो हमने पेस्ट रेडी की थी लहसुन वाली वो हम इसमें ऐड कर देंगे। अगर आपको ये लगे कि तेल और बटर जो है वो बहुत ज़्यादा गर्म हो चुके हैं तो आप कुछ सेकंड्स के लिए गैस की आंच को बंद कर सकते हैं, अदरवाइज़ इसके अंदर जो हमने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया है वो जो है वो जल जाएगा। तो ये तड़का लगाते समय ये बात का हमें खास ख्याल रखना है, बहुत ज़्यादा तेल या घी गर्म नहीं होना चाहिए। तो जैसे ही इसकी अच्छी सी खुशबू आने लगे, एक कप जितने फाइन चॉप हम यहाँ, यहाँ पर प्याज ऐड कर देंगे। ग्राइंड किए हुए प्याज से बेहतर है इस तरह से फाइन चॉप किए हुए प्याज को ऐड करना। सभी को हमें अच्छे से मिला लेना है।
तो अब हम इसे कवर करके अच्छे से पकाएँगे। जब तक प्याज जो है वो हल्के से सॉफ्ट ना हो जाए तब तक हमें इसे कुक कर लेना है। मध्यम गैस की आंच पर पकाएँगे, बीच बीच में इसे मिलाते भी रहना है। तो यहाँ पर देखिए तेल भी अलग हो चुका है और प्याज भी जो है वो अच्छे से सॉफ्ट हो चुके हैं। तो छः से सात बड़े कटे हुए टमाटर की पेस्ट यहाँ पर ऐड की है। कोशिश यही करें कि जब भी Pav bhaji बनाए ना, प्रॉपर रेड वाले टमाटर का यूज़ करें। कोई भी कलर का यूज़ किए बिना भाजी का जो कलर है वो बहुत ही अच्छा आएगा, खिलकर बाहर आएगा कलर। तो सभी को हमें अच्छे से मिला लेना है। तो कवर करके इसे भी हम अच्छे से कुक कर लेंगे। स्वाद अनुसार नमक ऐड कर लेना है। तो मध्यम गैस की आंच पर तेल का अलग हो जाने तक या फिर टमाटर के अच्छे से कुक हो जाने तक हम इसे कुक कर लेंगे। और हाँ, बीच बीच में इसे मिलाते ज़रूर रहें ताकि ये नीचे से चिपके नहीं। टमाटर के पक जाने के बाद अब हम यहाँ पर ये स्मैश की हुई सब्जी का पेस्ट ऐड कर देंगे। सभी को हमें अच्छे से मिला लेना है। अगर आपको आज की ये रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पर नए हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी ज़रूर से करें। बेल आइकन का बटन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें ताकि ऐसे ही वीडियो के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। तो सर्दियों में Pav bhaji खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। सर्दियों में सब्जियां जो है वो बहुत ही खिली खिली और टेस्टी आती है। इसी के साथ अगर आप ये Pav bhaji बनाएंगे तो इसका जो वर्जन है वो हेल्दी भी हो जाएगा, क्योंकि हमने यहाँ पर बहुत सारी सब्जियाँ ऐड की है। तो अब हम यहाँ पर स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे और इसे भी हमें अच्छे से पका लेना है। उबले हुए है सब्जी, फिर भी हम इसे अच्छे से कुक कर देंगे। नमक के साथ साथ एक टीस्पून जितना काला नमक भी ज़रूर से ऐड करें। काले नमक का स्वाद Pav bhaji में बहुत ज़्यादा टेस्टी आता है। तो कवर करके दो से तीन मिनट इसे कुक कर लिया है। अब हम यहाँ पर एक टेबलस्पून जितना Pav bhaji मसाला और ऐड कर देंगे। एक टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर और कितना तीखा पसंद है उस हिसाब से लाल मिर्च पाउडर यहाँ पर हम ऐड कर देंगे। तड़के में मैंने कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर का इस्तेमाल किया था, इसलिए यहाँ पर मैं तीखा वाला लाल मिर्च पाउडर ऐड कर रही हूँ। तो तवा पुलाव के साथ या फिर ब्रेड के साथ, पाव के साथ भाजी खाने का मज़ा ही कुछ और होता है। तो ये मसाले को हम एक से दो मिनट फिर से पका लेंगे। ज़रूरत के अनुसार पानी ऐड कर लेना है। अगर सब्जी उबालते समय पानी थोड़ा सा बचा है तो वो पानी भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। एक टेबलस्पून जितना Pav bhaji मसाला हम और ऐड कर देंगे, क्योंकि हमने यहाँ पर पानी ऐड किया। हल्का सा मुझे कम तीखा लग रहा है, इसलिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर भी ऐड कर रही हूँ। सभी को अच्छे से मिला लेंगे। सिर्फ एक से दो मिनट अभी हमें इसे पकाना है और हमारी स्ट्रीट स्टाइल बहुत ही टेस्टी Pav bhaji जो है वो रेडी हो जाएगी। स्मैशर की मदद से अगर स्मैश करना ज़रूरी लगे तो हल्का सा इसे स्मैश भी कर ले। तो बस दो मिनट में हमारी Pav bhaji जो है वो रेडी हो जाएगी। बारीक कटा हुआ हरा धनिया हम इसके ऊपर स्प्रिंकल कर लेंगे। इसे सर्व करते समय बटर का क्यूब रखना बिल्कुल ना भूलें। बटर के साथ भाजी बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है। उम्मीद है आपको आज की रेसिपी पसंद आई होगी। जल्द ही मिलेंगे फिर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।